हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ लौकी की सब्ज़ी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके लिए मैंने एक मीडियम साइज़ की लौकी को धोकर, छीलकर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। एक मीडियम साइज़ के टमाटर को छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया। इसके साथ ही मैंने दो चुटकी हींग, एक हरी मिर्च, हाफ़ टी स्पून नमक, वन फोर्थ टी स्पून धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून जीरा लिया है। अब हम एक कुकर को गैस पे चढ़ाएँगे। इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो हम इसमें जीरा डाल देंगे। तेल गर्म हो गया है, अब हम इसमें जीरा डाल देंगे और अच्छे से लाल होने देंगे। यहाँ पे मैंने बहुत ही कम तेल यूज़ किया है, इसलिए इसे हम कलछुल की मदद से अच्छे से लाल होने देंगे। जीरा लाल हो गया है, हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे अब और इसे अच्छे से चला देंगे। अब हम हींग डाल देंगे इसमें और इसे भी एक से दो बार कलछुल से चलाते हुए हल्का भून लेंगे। अब हम इन कटे लौकियों को इस कुकर में डाल देंगे। टमाटर डाल देंगे। अब हम इसमें हल्दी डाल देंगे, नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाले, इन सबको हम अच्छे से चला देंगे। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसमें आधे गिलास से भी थोड़ा कम ही पानी डालेंगे।
यहाँ मैंने आधे गिलास से भी थोड़ा कम पानी डाला है और अच्छे से मिक्स करके बंद कर देंगे और चार से पाँच सीटी लगने तक पकाएँगे। चार से पाँच सीटी लगने के बाद हम अब इसे खोलेंगे। इसे मैंने तुरंत नहीं खोला, पाँच मिनट मैंने छोड़ दिया सीटी लगने के बाद। अब हम इसे कलछुल की मदद से ऐसे थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसे चलाएँगे, हल्का सा दबाते हुए। देखिए कितना अच्छा कलर आया है सब्जी में। टमाटर की वजह से बहुत ही अच्छा कलर आया है सब्जी में और बहुत ही अच्छे से गला है। अब हम इस लौकी की सब्जी के लिए एक चम्मच घी में जीरा, राई, हींग का तड़का लगा देंगे। लौकी का टेस्टी और हेल्दी सब्जी तैयार है सर्व करने के लिए। इसे आप रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकती हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.